So now Jio financial services limited अब देखिए कल के दिन होने वाली लिस्टिंग और लिस्टिंग से पहले बहुत बड़ा कंफ्यूजन है कि यहाँ पर जो ग्रे मार्केट प्रीमियम यहाँ पर देखने को मिल रहा है वो बहुत हाईएस्ट है, तो ओवर वैल्यूड यहाँ पर है। और यहाँ पर जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स हैं रिलायंस के, उनको ये फ्री में मिला है तो इनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिल रहा है। लेकिन जो न्यू कमर है, अब यहाँ पर अगर आप खरीदेंगे साढ़े तीन सौ, तीन सौ पचास के भाव पर अगर आता है, तो यहाँ पर अगर आप खरीदते हैं, क्या आपको यहाँ पर कमाई का मौका मिलेगा या फिर यहीं से जियो फाइनेंशियल एक टॉप बनाकर नीचे आ जाएगा? क्योंकि एक्सपेक्टेड था डीमर्जर का 166 के प्राइस पर, वो हुआ आपका 261.85। अब यहाँ पर लिस्टिंग की बात आप कर रहे हैं 350 पर, तो ये यहाँ पर डब्बा बाजार का प्राइस चल रहा है। और डब्बा बाजार वाले अब क्या कर रहे हैं, डब्बा बाजार वाले अगर 350 का भाव देने के लिए तैयार हैं तो उनको भी प्रॉफिट में बेचना है। तो क्या यहाँ पर Jio financial services का प्राइस पाँच सौ रुपए तक जाने वाला है? अब यहाँ पर आप देखिए, या तो डब्बा बाजार वाले गलत हैं या फिर हम गलत हो जाएंगे। तो यहाँ पर एक यही एक बहुत बड़ा, बहुत मिस्टीरियस कंफ्यूजन है। तो इसको हम थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं और समझते हैं कि जो रिलायंस के पहले से शेयर होल्डर थे जिनको ये मिल गया, क्या उनको भी बेच लेना चाहिए हाईएस्ट प्राइस पर? क्योंकि अभी तो शुरुआत है, बच्चा है, स्टार्टिंग है, बच्चा है, लेकिन बच्चा अभी भी बहुत बड़ा है। और यहाँ पर जो नए इन्वेस्टर बनना चाहते हैं, क्या उनको अभी अवॉइड करना चाहिए? बिल्कुल। तो देखिए, आप चाहे जितना भी न्यूज़ देख लें, आपको इतना नहीं पता चलेगा कि ओवर वैल्यूड है या अंडर वैल्यूड है। यहाँ पर आपको ये बातें जो है वो बिल्कुल ना के बराबर देखने को मिलेगी। बस लोग यहाँ पर ये कह रहे हैं कि वेट एंड वॉच, लेकिन असल में कहानी थोड़ी सी डिफरेंट है। आप बजाज फाइनेंस को टक्कर देने की बात करते हो कि मास डिस्ट्रप्शन आ जाएगा आपकी वजह से, क्योंकि आपने ब्लैक रॉक के साथ टाई अप कर लिया है। और यहां पर आप म्यूचुअल फंड के अंदर आप देखिएगा कि कितना बड़ा यहां पर असेट मैनेजमेंट पे असर पड़ेगा। और एच डी एफ सी जैसे असेट मैनेजर हैं और बाकी जो कोटक हैं, इनके तो भैया यहाँ पर पसीने छूटने वाले हैं इनके आने से। तो मैं आपको बता दूं, ब्लैक रॉक की ये सेकेंड एंट्री है इंडिया के अंदर। तो ध्यान रखिए, ये जॉइंट वेंचर में जो आ रहे हैं ना, ये पहले भी आ चुके हैं और जा चुके हैं, अभी ये इनकी दूसरी एंट्री है। तो आप यहाँ पर एक बात बताइए कि यहाँ पर आप जो कह रहे हैं मास डिस्ट्रप्शन, ये सिर्फ और सिर्फ एक Hype बनाने की कोशिश है। मास डिस्ट्रप्शन सबके लिए एक दूसरे के लिए है, रिलायंस कोई नई नहीं है। जब एच डी एफ सी है तो उससे एक छोटा प्लेयर है, क्या उसके लिए एक मास डिस्ट्रप्शन लेकर आ रहा था कि एच डी एफ सी डरने लगा कि एक यहाँ पर जो है ना मास डिस्ट्रप्शन लेकर आएगा, या ये म्यूचुअल फंड आने वाला है, या जो छोटा म्यूचुअल फंड है वो एच डी एफ सी से डरता है। सबका अपना अपना काम करने का तरीका होता है, जो जितना ज़्यादा रिटर्न देगा इंडस्ट्री के अंदर वही लीडर कहलाएगा। सिंपल है।
अगर यहाँ पर आप फ्री बांटना चाहते हैं म्यूचुअल फंड तो एक अलग बात है, मास डिस्ट्रप्शन बिल्कुल आ जाएगा, लेकिन फ्री कौन बांटेगा? क्या आपको लगता है कि यहाँ पर फ्री म्यूचुअल फंड्स स्कीम्स बांटी जाएंगी? और यहाँ पर जो आप लोन की बात करते हैं बजाज फाइनेंस की तरह, बजाज फाइनेंस की तरह बिल्कुल आप बांट सकते हैं, और भी प्लेयर्स हैं, लेकिन लोन आप बांट तो रहे हैं, सामने वाला लेने के लिए तैयार है या नहीं है। हाँ, एक जगह बजाज फाइनेंस को बहुत बड़ी चोट पहुंच सकती है, उसका मैं आपको रीज़न बताता हूँ। यहाँ पर बजा-, बजाज की जगह रिलायंस अच्छा प्ले कर सकती है, बजाज को थोड़ा सा झुकना पड़ेगा उस जगह पर। और आप बात करते हैं जियो पेमेंट बैंक की बात कर लीजिए, ये भी अभी आपके अंदर ही, अ, मर्ज होने वाली है, अभी मर्ज का न्यूज़ आई नहीं है जियो पेमेंट बैंक का, लेकिन ये Jio financial services में ही ऐड होगी। हालांकि इसके ऊपर कुछ न्यूज़ेज आई थी जो कि मैंने आपको बहुत पहले दिखाया था, तब से लेकर अब तक कोई न्यूज़ नहीं आई है मर्ज होने की, तो ये ध्यान रखिएगा कि अभी मर्जर का तो पता नहीं चला है, और साथ में ये भी अभी पता नहीं चला है। ये 2022 कुछ आसपास की न्यूज़ थी, सितंबर अक्टूबर के आसपास, कि ये मर्ज हो सकते हैं। चलिए ठीक है, यहाँ पर जियो पेमेंट बैंक को आए काफ़ी टाइम हो गया। जब ये जियो पेमेंट बैंक आ रही थी तब भी यही बात चली थी कि ये आएंगे तो मास डिस्ट्रप्शन, डिस्ट्रप्शन आ जाएगा और पेटीएम के तो यहाँ पर जो है ना पसीने छूटने वाले हैं, आपके गूगल पे के पसीने छूट जाएंगे, आपके फ़ोन पे रहेगा नहीं। ऐसी चीज़ें, ऐसी बातें हमको सुनने को मिली। ये सिर्फ और सिर्फ एक बोगस Hype बनाई जाती है, और वो Hype बनाते कौन है? वो हम और आप जैसे लोग ही बनाते हैं। सिंपल है, बहुत आसानी से आप इस चीज़ को समझ सकते हैं, बहुत ही आसानी से। अगर आप देखेंगे इसकी फाउंडिंग डेट, जब से ये आई है तब से लेकर अब तक इसने क्या किया है, कितना मास डिस्ट्रप्शन लेकर आ गई है इंडस्ट्री के अंदर, कुछ भी नहीं। पेमेंट बैंक के आप इसके नंबर्स देखिए, मैं पिछली वीडियो में आपको दिखाया था कि जियो पेमेंट बैंक के नंबर्स आप देखिए, एक लॉस मेकिंग कंपनी थी, फिर प्रॉफिट मेकिंग आई, फिर लॉस मेकिंग, तो ऐसे चल रहा है। और अर्निंग्स कोई बड़ी नहीं है, जबकि फाउंडेड हुए काफ़ी टाइम हो गया है। और यहाँ पर आप देखिए कि इतने सालों में, लमसम 5 साल हो चुके हैं, 5 साल में क्या हुआ है। 3 अप्रैल 2018 को ये फाउंडेड करी गई थी जियो पेमेंट बैंक लिमिटेड। क्या इसने एयरटेल पेमेंट बैंक को ख़त्म कर दिया है? क्या इसने पेटीएम को ख़त्म कर दिया? क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ। कहने की बात है, कुछ नहीं हुआ है। तो यही आपको समझना है कि ये सिर्फ और सिर्फ एक Hype है, इससे आप समझ सकते हैं। मैं थोड़ा सा और समझाने की कोशिश करता हूँ। केबल इंडस्ट्री में क्या हुआ था, रिलायंस ने क्या किया। केबल इंडस्ट्री में मास डिस्ट्रप्शन लाने की कोशिश करी गई थी बहुत बड़े लेवल पर। आपकी डेन नेटवर्क जो कि बहुत बड़ा कवरेज है उसको एक्वायर कर लिया गया। आपका हाथवे केबल जितना था सब एक्वायर, मतलब आप देखिए कि बड़े से बड़े जो केबल, अ, वाले थे उन सभी कंपनियों को एक्विजिशन के, अ, एक्वायर कर लिया गया। अच्छी खासी स्टेक ले ली जियो केबल ने। अब यहाँ पर यही बात है कि ये पेनी स्टॉक है रिलायंस का, अब अगर यहाँ पर केबल के अंदर कुछ हो गया होता या आपने जगह जगह जियो बॉक्सेस पहुँचा दिए होते तो फिर ये हाल नहीं होता देखने को। हाथवे केबल अभी सोलह रुपये पैंसठ पैसे पर है, इससे ज़्यादा ऊपर के प्राइस पर शायद इन्होंने बाई कर रखा है इसके शेयर्स को। तो ये आपको देखना चाहिए और अर्निंग्स में कुछ बदलाव नहीं देखने को मिला है। तो ये एक बहुत बड़ा पॉइंट है आपको समझने के लिए कि आप न्यूज़ इंडस्ट्री में आए, आपने मीडिया के ज़्यादा से ज़्यादा चैनल खरीद लिए, वो स्टॉक्स भी वहीं जा रहे हैं, वो स्टॉक्स की अर्निंग भी वही है, स्टॉक्स में कोई जोड़ नहीं है। आपने केबल टीवी के खरीदे, केबल टीवी में क्या हुआ, उल्टे स्टॉक्स गिर गए, अब पेनी स्टॉक्स के तरीके से जाने जाते हैं। तो ये हुआ है जब भी एक हाई बनाने की कोशिश करी गई है, तो आप इसे समझ सकते हैं कि क्या हो सकता है। और अब यहाँ पर एक बहुत ही डिटेल अब यहाँ पर आप समझिएगा Jio financial services के बारे में। अब बजाज फाइनेंस को बिल्कुल बीट करने की बात करते हैं। बजाज फाइनेंस की टोटल कुल वैल्यू है चार लाख पंद्रह हजार सात सौ तिरसठ करोड़ रुपए मार्केट वैल्यू। ये किसके बदौलत है? ये अपने कामकाज के बदौलत है। बजाज फाइनेंस का लीडरशिप क्यों है? क्योंकि उसका काम जो है ना वो एक नंबर है, राइट। जो मेन बिजनेस है, जो आय आ रही है, उससे इनके फंडामेंटल मजबूत हो रहे हैं, उससे इनका मार्केट शेयर बढ़ा है। अब यहाँ पर आप बात बताइए, रिलायंस Jio financial services, क्या आपका अभी कभी काम कोई चल रहा है? म्यूचुअल फंड्स में आने के लिए आपने टाइप किया, लोन्स के लिए आपने टाइप किया, अब आप एक तरीके से इनिशियल स्टेज पर हैं, शुरुआत कर रहे हैं, आपके पास ट्रेजरी शेयर्स हैं सिक्स परसेंट, उससे आपकी नेटवर्थ बढ़ाने की भी कोशिश होगी Jio financial services में। लेकिन असल में जो वैल्यू आपको मिल रही है Jio financial services जब लिस्ट होगा, अगर साढ़े तीन सौ के भाव पर लिस्ट हुआ तो ये यहाँ पर बजाज फाइनेंस का ऑलमोस्ट साठ परसेंट का मार्केट कैप जो है ना, उतने बड़ा कंपनी लिस्ट होने वाली है। और आप बात कर रहे हैं कि यहाँ पर आपको बेनिफिट होने वाला, ये सिर्फ और सिर्फ आपके जो पुराने शेयर होल्डर्स हैं उनको बेनिफिट होने वाला है। असल में नए वालों को क्या मिल रहा है? ऑलरेडी आप दो ढाई लाख करोड़ की कंपनी में निवेश करने वाले हो और Bajaj finance already four lakh fifteen thousand. अब यहाँ पर शुरुआत होगी उनकी, और जब ये बिजनेस बढ़ेगा तो ज़्यादा से ज़्यादा स्टॉक का प्राइसेस जो है वो डबल हो पाएंगे या टू पॉइंट फाइव टाइम हो पाएंगे, क्योंकि इससे ज़्यादा मार्केट कैप आप थोड़ी ले पाएंगे। इससे ज़्यादा मार्केट कैप कहाँ ले जाएंगे? क्या दस लाख करोड़ की यहाँ पर कंपनी बन जाएगी? ऐसा अभी नहीं होने वाला, बहुत मुश्किल है। अभी फ्यूचर जो है ना वो हाई आप बना सकते हैं प्रेजेंट में, लेकिन फ्यूचर क्या है वो पता नहीं है। तो और बजाज फाइनेंस भी कोई कच्ची खिलाड़ी नहीं है, सिंपल है। ये बात यहाँ पर समझना चाहिए। सालों का यहाँ पर तजुर्बा है इनको, और सालों का तजुर्बा है, सालों का नेटवर्क है, आसानी से नहीं मिटता। चाहे जितना भी आपके पास डेटा क्यों ना आ जाए किसी का, क्या इनके पास वो डेटा नहीं होगा? बिल्कुल है। बस यहाँ पर एक जगह चोट मिल सकती है इनको, जो ये कार्ड बनाते हैं, कार्ड बनाकर आपको लाइफ टाइम कार्ड जो देते हैं, वो कार्ड आपका कुछ समथिंग दो हज़ार, ढाई हज़ार रुपये का पड़ता है ज़्यादातर, मतलब अलग अलग एरिया का अलग अलग हिसाब होगा, पता नहीं, लेकिन जब मैं लेने गया तो मुझे दो हज़ार रुपये पे करना पड़ेगा उस कार्ड के लिए, जो कि लाइफ टाइम रहेगा मेरे पास, बजाज बजाज फाइनेंस, बजाज फिनसर्व का। तो वो यहाँ पर क्या कर सकते हैं, Jio financial services उनसे आधे रेट पर या थोड़ा सा कम रेट पर यहाँ पर जो है ना आप कार्ड इशू कर सकते हैं। शायद उसके चलते, क्योंकि वो महंगा पड़ेगा ये सस्ता पड़ेगा, उसके चलते लोग ये आपका बनवा ले कार्ड और वो आपको बेनिफिट दे जाए। तो ये यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ यहीं पर एक थोड़ा सा अनिश्चितता, अनसर्टेनिटी आ सकती है। अदरवाइज किधर भी नहीं लगता है कि अनसर्टेनिटी आएगी या आपका जो Hype जिस तरीके से बनाई गई कि मास डिस्ट्रप्शन हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं दिखता है। ऑलरेडी लोगों के पास म्यूचुअल फंड्स की स्कीम्स हैं, अगर आप एक बेहतरीन रिटर्न देंगे तो म्यूचुअल फंड में तो आपका यहाँ पर जो है ना आपकी स्कीम्स बिकेंगी, लेकिन आप कितना रिटर्न देंगे, क्या 50-60% का रिटर्न होगा क्या? तो वो यहाँ पर देखने वाली बात है। तो अभी बिल्कुल भी यहाँ पर एक, एक तरीके से ना यहाँ पर लिस्टिंग के तौर पर आप एकदम ये मत सोचिएगा कि मैं कूद कर ही खरीद लूँगा, ये मत सोचिएगा। बहुत सारी बातें पहले भी हो चुकी हैं और उन बातों में कोई दम नहीं रहा, तो ये आपको समझना है। और सिंपल सी बात है, ये हम और आप जैसे लोग Hype बनाते हैं, ना कि कंपनी कोई Hype बना के गई है। क्या वो खुद कह के गए हैं? कुछ नहीं कह के गए हैं। ये लिस्टिंग हो रही है, ज़्यादा यहाँ पर overvalued होगा वो करेक्ट होगा, सिंपल है। टेन परसेंट का होल्डिंग डिस्काउंट रहता है, सिर्फ और सिर्फ ये होल्डिंग की तो वैल्यू है, और क्या है आपके सामने? क्या कोई बिजनेस है? स्टार्ट हो रहे हैं बिजनेस, ये तो सारे के सारे होल्डिंग का यहाँ पर जो है ना आपका वैल्यू है। तो वो यहाँ पर आपको समझना है, वो यहाँ पर आपको क्लियर करना है। अभी बहुत लंबा समय है देखने को। ऑलरेडी आप यहाँ पर मैं यही बात कर रहा हूँ कि ये बच्चा जो है वो बच्चा तो है, लेकिन बच्चा काफ़ी बड़ा है। तो यहाँ पर आप बहुत सोच समझ कर यहाँ पर निवेश करें। और हाईएस्ट लेवल overvalued यहाँ पर कहा जा रहा है, ज़्यादातर लोग कह रहे हैं वेट एंड वॉच की स्थिति यहाँ पर अपनाएं। वेट एंड वॉच करिए, यहाँ से डबल ट्रिपल नहीं हो जा रहा है, आप वेट एंड वॉच करिए। अगर डबल ट्रिपल हो गया तो आपको फिर से वापस एक प्राइस पर मिलेगा, ठीक है ना, जो प्राइस हमारी चल रही है वो मिलेगा, क्योंकि डबल ट्रिपल का कोई मतलब ही नहीं होता है, डबल ट्रिपल का कोई मतलब नहीं होता है, इस बात को आप समझिए। तो वो यहाँ पर आपको देखना है। बाकी अगर यहाँ पर रिलायंस के शेयर्स यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आया तो यहाँ पर होल्डिंग का जो वैल्यू है वो भी बढ़ेगा, तो उसमें कहीं ना कहीं share price up and down होगा, ये ध्यान रखिएगा इसका। तो वो होल्डिंग के बिहाफ पर चलेगा। तो Hype कहीं ना कहीं बनाई जा रही है, फंसे नहीं, ज़्यादा बेहतर है, सोच समझ कर यहाँ पर निवेश करें। कंपनी ख़राब नहीं है, कंपनी के आगे के जो एक प्लान है वो बहुत बड़ा विज़न है, बहुत बड़ा प्लान है, लेकिन अभी उसमें टाइम है। आप यहाँ पर overvalued इस वक्त हैं, जब एकदम वैल्यू बराबर हो जाए तब यहाँ पर निवेश करिएगा, ज़्यादा बेहतर है।
बाकी आपकी मर्जी। अगर इस वीडियो में कुछ गलती भी लगती है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिएगा, क्योंकि ऐसा नहीं है कि गलती मुझसे हो नहीं सकती। अगर गलती हुई है तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि ऐसे ऐसे गलती करी, मैं उसको सुधारूंगा। तो आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिएगा। और अब दीजिए वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।